समस्कार प्रियसातियों मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं जोतिस और समधान हमारे यूटूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज की वीडियो में हम बात करेंगे करक लगन एवं करक राशी वाले जात्कों के विशे में आपका भाग्या रतन, आपका सुब अंक, आपके लिए सुब वार, तमाम तरह की वे जानकारी जो करक लगन एवं करक राशी वाले जात्कों को जानने चाहिए जैसे कि आपका भाग्या मंत्र कौन सा है, कौन से देवतागी उपासना करके आप अपने कैरियर में और शिक्षा में चल रहे श्ट्रडल से बाहर निकल सकते हैं जोतसिये मापदंड क्या है, सास्त्र क्या कहता है, तमान तरह की बाते करक लगन एवं करक राजी को लेकर के आज की हमारी परिचर्चा होगी लेकिन इसे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दो जोतिस के द्वारा अपनी समस्त प्रकारगी समश्चाओं के समधान के लिए बहुत अच्छी स्रेणी के राशी रत्न खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मेरा फोन नंबर, मेरा वोटसप नंबर आप स्क्रीन पर देखी रहे हैं तो चलिए साथियो विशय में बिना देद की हुए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले दो मिनट में चर्चा कर लेते हैं करक लगन की कुछ खास बाते करक लगन वाले जातक या करक राशी वाले जातक बहुत ज़्यादा समवेधन सीर होते हैं संसेटिव होते हैं इनका सुभाव Emotions यानि के Emotional होता है, Emotions से बरा हुआ होता है, भावात्मक होते हैं छोटी छोटी बाते इनके माइंड पर किलिक कर जाती है और एक विज़े वो लेकर घंटो कहीं कहीं दिनों तक सोचते रहना मूलत है इनके सुभाव में होता है चोगी इनकी राशी के स्वामिया चंद्रमा और शास्त्र कहता है चंद्रमा मन का प्रतिनिदी है इसलिए यह र यह राशी काफी समवेधन सील राशी होती है करक लगन एवं करक राशी वाले जातकों से यदि मित्रता हो जाए तो बहुत सोच समझकर आगे बढ़ना चाहिए पता नहीं कौन सी बात इनके दिमाग को क्लिक कर जाए कौन सी बात का बुरा मान करके बैठ जाए यह लोग ब इवन में बहुत आगे तक नहीं जा पाते सोचते रहते हैं विचार करते रहते हैं अब करक लगन का जो भाग्यारतन है वह है पुखराज नेचुरल स्री लंका का पुखराज आपको अवश्य पहनना चाहिए आपकी जनम कुंडली में यदि ब्रहस्पती की इस्थिती जोर है ब्रहस्पती अधिवाल्य अवस्था में है अतिवर्द अवस्था में है मृत अवस्था में है पाप दरश्ट है पाप योग में है पाप करतरी योग में है तो आप आपको अपने कैरियर में सैंक्डो बाधाएं देखने को मिलेंगी और यदि आपकी जनम कुंडल में ब्रहस्पति की इस्तिती कमजोर है तो आपको एक अच्छे जोत्सी की जना से पुखराज रत्न अवश्यधारन करना चाहिए एजूकेशन में आपकी शिक्षा में आ रही दिक्कतों में आपको मुंगा पहनना चाहिए मंगल आपकी राशी से पांचवे घर के स्वामी होते हैं करक सिंग कन्या तुला वरश्चिक मंगल पांचवे घर के स्वामी होते हैं तो उच्छे शिक्षा प्राप्ति के लिए संतान प्राप्ति के लिए पुत्र प्राप्ति के लिए मंत्र सिद्धी के लिए साधना में सफलता के लिए आपको मुंगा रतन धारन करना चाहिए यह रतन आपके लिए बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक और माइंड को शक्ति देने वाला होता है बात करते हैं शुबवार की मंगलवार, सौंबवार और गुरुवार यह तीन वार आपके लिए वियत सुब हैं सनी देव चुगी आपकी कुंडली में मारक हैं, डियाश्टर हैं, सातवे घर के स्वामी हैं तो शनिवार आपके लिए बहुत सुब नहीं हैं प्रिसातियों करक लगन को लेकर के आपको आईए डैसबॉल्ट पर बहुत ही जरूरी वादे में समझाता हूं करक लगन से एक, दो, तीन, चार, पाँच, मंगल, पाँवे और दसवे घर के स्वामी होते हैं अपने कारिये को विस्तार देने के लिए और शिक्षा प्राप्ति के लिए आपका मुंगा बनता है नौवे और छटे गर्दे स्वामी गुरू होते हैं तो आपका भाग्यर अपन है यहाँ पर उखराज स्वास्थय प्राप्ति के लिए मोती शिक्षा प्राप्ति के लिए आपका रत्न है मुंगा आपके शुरुवार है सोमार और मंगलवार और गुरुवार अशुवार है आपका सनिवार शुबरंग है सफेज, पीला और लाल अशुबरंग है आपके लिए काला और शिक्षा प्राप्ति के लिए भन्मान जी महराज की उपासना भी कर सकते हैं चोकि कर्क लगन से पाँचुए और दस्वे घर के स्वामी मंकल होते हैं तो कहीं न कहीं मुंगा रत्म आपके लिए बहुत जादा बेनिफीशिल सावित हो सकता है लाब प्रदाम करने वाला हो सकता है स्वास्था में लाब के लिए और सारे जनम कुंडली को मजबूर बनाने के लिए आपको मोती धारन करना चाहिए और आप ओम नमो नाराय नाय यह मंत्र का याप करें जब भी आपको आपके जब भी आपको कैरियर में कोई दिक्कत है टेंसन है तनाव है आप व्यापारिक समश्चाए है आपको बड़ी-बड़ी समश्चाए जीवान में आ रही है तो आप ओम नमो नाराय नाय इस मंत्र का जाप करें पूरन वासी का वरत करें भगवान विश्णु के आरादना कर करें आप बिलकुल नो डाउट सभी प्रकार की समश्चाओं से हमेशा के लिए बाहर आ सकते हैं मैं काम ना करता हूं जानकारिया आपको अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चैनल बुखरें सब्सक्राइब नमस्कार